हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ Mahashivratri Vrat special apple की खीर की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इस खीर को आप किसी भी व्रत में खा सकते हैं, चाहे वो महाशिवरात्रि का हो या नवरात्रि का, किसी भी व्रत उपवास के लिए आप इसे बना सकते हैं। इससे पहले मैंने मेरे चैनल पे apple से बनी हुई बहुत सारी डिशेस डाली हुई है। apple की बर्फ़ी, apple की लड्डू बनाया है, apple की गुड़ वाली खीर किस तरीके से बनाते हैं मैंने उसकी रेसिपी भी अपलोड की हुई है। तो वो सारे जो है लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए आज की हमारी यह स्वादिष्ट हेल्दी apple की खीर की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर apple की खीर बनाने के लिए हमने चार मीडियम साइज की पके हुए apple लिए हैं। अगर आप बिग साइज के apple ले रहे हैं तो आप यहाँ पर दो apple लेंगे। तो सबसे पहले हमें apple को इस तरीके से छील लेना है। आप apple कोई भी लीजिए, बस apple मीठी होनी चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखें। apple खट्टी या फिर कस्सा पर ना हो, इस बात का ध्यान रखें, नहीं तो खीर का जो टेस्ट है वो अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पर हमने अच्छे पके हुए मीठे apple ही लिए हैं। तो यहाँ पर चार मैं मीडियम साइज़ के apple ली हूँ, सभी को इस तरीके से छील लेना है और उसके बाद ग्रेटर से हम इस तरीके से इसे ग्रेट कर लेंगे। तो जब आपको apple की खीर बनानी हो बस उसी वक्त ही आपको ग्रेट करना है apple को। पहले से अगर आप ग्रेट करके रखेंगे तो apple जो है पूरी काली पड़ जाएगी, इस बात का आप ध्यान रखें। तो आपको जब बनानी हो उसी टाइम ही आप ग्रेट कीजिए। तो देखिए हमने इसी प्रकार से जो है यहाँ पर सारे apple को अच्छे से ग्रेट कर लिया है, देख सकते हैं। इसे हम रख देते हैं और चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर गैस ऑन कर कोई भी कढ़ाई या पैन ले लीजिए, इसमें एक टेबल स्पून घी डालेंगे और घी मेल्ट हो जाएगी तब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए ड्राई फ्रूट, एक चम्मच काजू, एक चम्मच बादाम, एक चम्मच किशमिश और एक चम्मच पिस्ता। ड्राई फ्रूट आप अपने चॉइस के कुछ भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं या फिर इनमें से जो ड्राई फ्रूट आपको पसंद ना हो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट को हम फ्राई करके ही ऐड करेंगे खीर में, इससे बहुत ही अच्छा क्रंची टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ड्राई फ्रूट हमारा अच्छे से फ्राई हो गया, इसमें बहुत ही अच्छा सा गोल्डन सा कलर भी आ गया है। तो इसे हम निकाल लेंगे बाउल में और अब हम इसी बचे हुए घी में apple डाल देंगे जो हमने ग्रेट करके apple रखे थे। ये देखिए ये इस तरीके से हम इसे भी जो है फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें apple को तब तक भुनना है जब तक कि apple हल्का सा सॉफ्ट ना हो जाए और apple में जो मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। तो यहाँ पर apple को इसी तरीके से लगातार चलाते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पर भुनेंगे। इसे भूनने में हमें करीब पाँच से छः मिनट लग जाएंगे और जब इस तरीके से पूरा ड्राई हो जाए तब हम इसे निकाल लेंगे। और यहाँ पर खीर बनाने के लिए हम कढ़ाई में डालेंगे एक लीटर मिल्क। यहाँ पर दूध हमारा ये कच्चा है तो इसको हम पहले उबालेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे जो है गैस का फ्लेम तेज़ कर दी हूँ ताकि दूध में जल्दी से उबाल आ जाए। और दूध में जब इस तरीके से उबाल आ जाए देख सकते हैं, तब अब हम दूध को लगातार चलाते हुए गाढ़ा होने तक पकाएंगे। हमें दूध को उबाल कर एकदम गाढ़ा करना है रबड़ी के जैसा।
इसमें आपको खीर और रबड़ी दोनों का टेस्ट मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये बनकर तैयार होती है। यहीं पे हम थोड़े से केसर के धागे भी डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा सा गोल्डन सा कलर आएगा खीर में और इसके स्वाद को भी बढ़ाएगा। तो इसे मिक्स कर दिया हमने अच्छे से और दूध को हम ऐसे ही लगातार उबलने देते हैं जब तक कि दूध उबल उबल कर एकदम गाढ़ा ना हो जाए, रबड़ी जैसा। तो मैं आपको दिखाऊंगी। और साइड साइड में जो मलाई जमते जाएगी आपको उसको स्क्रैप करते जाना है, इससे आपका दूध जो है लच्छेदार गाढ़ा होकर तैयार होगा। तो आप देख सकते हैं पहले से दूध की क्वांटिटी बिल्कुल आधी हो चुकी है। अभी मैं इसको और उबालूंगी, मुझे इसे और ज़्यादा गाढ़ा करना है। तो बस इसी तरीके से हम इसे लगातार चलाते भी रहेंगे, नहीं तो ये तले में लगना शुरू हो जाएगी। ये देखिए अब हमारी दूध की जो क्वांटिटी है बिल्कुल आधी से भी आधी हो गई है और गाढ़ी भी हो गई है, देख सकते हैं। तो यहाँ पर इस स्टेज पे थ्री टेबल स्पून हम शुगर डाल देंगे। ये कप में वन फोर्थ कप के जितना शुगर है। apple भी हमारी मीठी है तो हम इसमें ज़्यादा चीनी ऐड नहीं करेंगे, इस बात का आप ध्यान रखें। और चीनी को अच्छे से डालकर मिक्स कर देंगे और उसके बाद जब चीनी अच्छे से घुल जाए तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और यहाँ पर हमने जो apple फ्राई करके रखे थे घी में, वो हम apple इसमें डालकर मिक्स कर देंगे। apple को हमने पहले ही फ्राई किया हुआ तो इसमें कच्चापन बिल्कुल भी नहीं है। इसी के साथ हमने जो ड्राई फ्रूट फ्राई किए थे घी में, वो भी मैं इसी स्टेज पे ऐड कर दूंगी और इसे मैं अच्छे से मिलाऊंगी। ड्राई फ्रूट भुने हुए के कारण इसमें बहुत ही अच्छा सा क्रंची सा टेस्ट आएगा। इसी के साथ थोड़ा सा हमने इलायची का पाउडर भी डाल दिया है फ्लेवर के लिए। और इन सभी को मिक्स करने के बाद ये हमारा बहुत ही स्वादिष्ट एकदम गाढ़ा रबड़ीदार लच्छेदार हमारा सेब की खीर बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है खाने में। तो आप भी इस तरीके से बना सकते हैं। बिना चीनी के हम सेब की खीर किस तरीके से बनाते हैं इसकी रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पे अपलोड की हुई है, आप वो रेसिपी ज़रूर देखिएगा अगर आपको चीनी वाली सेब की खीर नहीं बनानी है तो। तो यहाँ पर हम खीर को इस तरीके से सर्व कर लेते हैं बाउल में। देख सकते हैं कितनी स्वादिष्ट एकदम गाढ़ी खीर बनकर तैयार हुई है। ये स्वादिष्ट के साथ साथ हेल्दी भी है। इसमें आपको खीर के साथ साथ रबड़ी का भी टेस्ट मिलेगा जो कि इसके स्वाद को और भी ज़्यादा बढ़ा देती है। तो आप इसे अपने किसी भी व्रत के लिए भी बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप फ्रूट्स खाकर बोर हो चुके हैं तो आप इस तरीके से सेब के खीर भी बनाकर सर्व कर सकते हैं। तो महाशिवरात्रि का व्रत जो है त्यौहार आने वाला है, तो आप महाशिवरात्रि व्रत स्पेशल ये खीर बना सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि फ्रेंड्स आज की हमारी ये apple की खीर की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें जिससे मेरी आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसी वीडियो को अगर आप मेरे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.